Supreme court ने कहा है कि यही शेड्यूल ट्राइब आदिवासी और ट्राइब ही भारत के असली निवासी हैं, यही जो है कि भारत के मालिक हैं। और उन्होंने पूरा जनसंख्या को भी कोट किया। उन्होंने कहा क्या है कि भारत का 8% आदिवासी ही भारत का असली निवासी है। साथियों जोहार, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं आदिवासी पहचान को लेकर। हम भारत देश के असली निवासी हैं, इस बात को भारत सरकार बार बार इनकार करती रही। यूएन में जाके भारत के प्रतिनिधि बोलते थे कि भारत में कोई आदिवासी नहीं रहते हैं। आप सोचिए, जिस देश में 10 करोड़ आदिवासी रहते हैं उसके बारे में यूएन में जाके ये बोलते हैं कि कोई आदिवासी नहीं रहते हैं। लेकिन हमें जो है कि इस बात पर जो है कि गर्व करना चाहिए और Supreme court का हमें जो है कि धन्यवादी होना चाहिए, कृतज्ञता प्रकट करना चाहिए कि 5 जनवरी 2011 को पहली बार जस्टिस Katju और जस्टिस ज्ञान सुधा मिश्रा का जो खंडपीठ है उन्होंने फैसला दिया। उन्होंने कहा आदिवासी ही भारत के असली निवासी है। ये फैसला जो है वो एक केस था महाराष्ट्र का, कैलाश एवं अन्य बनाम महाराष्ट्र सरकार। ये फैसला हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। देश में ऐसा कोई भी फैसला Supreme court का नहीं आया है जिसने किसी को कहा होगा कि भारत के ये लोग जो है कि भारत के असली निवासी हैं। पहली बार कैलाश बनाम अन्य एवं <clears throat> Maharashtra सरकार के मसले पर Supreme court ने कहा भारत के असली लोग आदिवासी ही हैं, भारत के प्रथम निवासी आदिवासी ही है। Supreme court का निर्णय कैलाश बनाम अन्य एवं भारत सरकार हमारे लिए बहुत महत्व रखता है। वो इसलिए महत्व रखता है कि पहली बार कोई दस्तावेज में आदिवासी शब्द का उपयोग किया गया है और उस जजमेंट में लिखा गया है आदिवासी, शेड्यूल्ड ट्राइब और ट्राइब, ये तीनों शब्द उपयोग किया गया है। और Supreme court ने कहा है कि यही शेड्यूल्ड ट्राइब, आदिवासी और ट्राइब ही भारत के असली निवासी हैं, यही जो है कि भारत के मालिक हैं। और उन्होंने पूरा जनसंख्या को भी कोट किया। उन्होंने कहा क्या है कि भारत का 8% आदिवासी ही भारत का असली निवासी है, यही लोग भारत के मालिक हैं और बाकी 92% लोग बाहर से आए हुए आक्रमणकारी या व्यापारी के संतान हैं। ये Supreme court में स्पष्ट कहा है। याद रखिए, यही फैसला अगर दूसरों के लिए दे देता Supreme court तो हम लोगों को वो लोग आदिवासियों को मार मार के जो है कि बाहर निकाल देते या गुलाम बना देते अपना।
लेकिन इस जजमेंट को जानबूझ के दबा दिया गया। इस जजमेंट का जिस तरह से प्रचार प्रसार किया जाना था नहीं किया गया है। साथियों, मैंने कोशिश किया है, मैंने एक छोटा किताब लिखा है, Supreme court के फैसले और आदिवासी अधिकार। इस तरह की किताबें बड़े पैमाने पर लिखा जाना है। आप लोग भी लिखिए। मैं चाहता हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग लेखक बने, सैकड़ों हजारों लोग लेखक बने, साहित्यकार बने, कवि बने, इतिहासकार बने। हमें बनना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा, लगातार इन बातों को उठाना पड़ेगा, तब जो है कि ये हमारा आदिवासी पहचान स्थापित होगा। और इसी बात से डरते हैं ये बाहर से आए हुए आर्य लोग, इसीलिए हम लोगों को वनवासी घोषित करना चाहता है। जिस दिन हम लोग आदिवासी बोलना छोड़ देंगे उस दिन ये अपने आप को जो है कि इस देश का असली निवासी घोषित कर देंगे। आज देखिए, हम लोगों को वनवासी कह के हम लोगों को बोलता है ये लोग हिंदू हैं, इस तरह हमारा पहचान से खिलवाड़ कर रहा है। उसका परिणाम क्या हो रहा है? जो हिंदू धर्म मानते हैं या सरना धर्म मान रहे हैं उनको भी मैं देखता हूँ अपने नाम सरनाम के साथ लड़के लड़कियों का लिखते हैं कुमार कुमारी, और महिला लोग लिखती है देवी, कई जगह पे पुरुष लोग सिंह लिखते हैं। आप अपना गोत्र लिखिए, गोत्र ही हमारा पहचान, उसी से समझ में आता है, टोटेम ही हमारा पहचान, उससे समझ में आता है हम आदिवासी हैं। हमें अपने पहचान को लेकर सजग होना है, गर्व से कहना है हम आदिवासी। आदिवासी शब्द शर्मनाक नहीं है या एक नीचपन नहीं है, हमारा पहचान का सवाल, ये हमारे पहचान देता है, ये बताता है कि हमें आदिवासी हैं, हमें भारत देश के प्रथम निवासी हैं। इसलिए आपको गर्व से कहना चाहिए आदिवासी। आपको आदिवासी भाषा बोलने में गर्व महसूस होना चाहिए, आदिवासी संस्कृति में जीने में गर्व महसूस होना चाहिए। अपने आप को जहाँ भी जाइए आदिवासी से परिचय दीजिए, अपना सरनेम बताइए, टोटेम बताइए, आप अपना संस्कृति, भाषा, पहचान, स्वशासन, अपना जल जंगल जमीन के बारे में बताइए। हम भारत के असली निवासी हैं, हम आदिवासी हैं। तो आज इतना ही, आपको बहुत धन्यवाद, जोहार।